आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो यहाँ क्वेश्चन दिया गया cranial capacity of Cro-Magnon man was. तो जो ब्रेन कैपेसिटी थी Cro-Magnon मैन की वो पूछी गई है। Number first 900 CC, 1075, 1450, then 1600। तो यहाँ पे Cro-Magnon मैन की बात करेंगे हम तो Cro-Magnon मैन ह्यूमन के किस स्टेज के अंदर आएंगे, किसको हम बोलेंगे Cro-Magnon मैन। तो उसके लिए हमें मैन के इवोल्यूशन को पढ़ना होगा कि जो मैन थे, ह्यूमन बींग्स थे, उनका इवोल्यूशन कैसे हुआ, कैसे वो इवोल्व हुए और उनका ऑरिजिन कैसे हुआ। तो फर्स्ट ह्यूमन की जो स्टेज थी, first human like hominid was called Homo habilis. तो सबसे पहले जो मैन अराइज हुए थे, इवोल्व हुए थे, वो थे हमारे होमो हैबिलिस। अब होमो हैबिलिस के बाद जो ह्यूमन बींग्स की नेक्स्ट स्टेज आई वो क्या थी हमारी होमो इरेक्टस, जिनके फॉसिल जावा के अंदर पाए गए थे, इसलिए उनको बोला जाता है जावा मैन। तो होमो इरेक्टस क्या है, जावा मैन। अब इनकी ब्रेन कैपेसिटी की बात करें तो होमो हैबिलिस की ब्रेन कैपेसिटी थी अराउंड 650 टू 800 सीसी। देन ये थी हमारी होमो हैबिलिस की। अब होमो इरेक्टस की ब्रेन कैपेसिटी की बात करें तो वो थी अराउंड 900 सीसी। अब होमो इरेक्टस के बाद जो ह्यूमन बींग्स की नेक्स्ट स्टेज थी वो थी Neanderthal man, Neanderthal man, okay. अब उनकी ब्रेन कैपेसिटी की बात करें तो वो क्या थी, अराउंड 1400 सीसी। देन जो उसके बाद जो मॉडर्न मैन अराइज हुए वो थे हमारे Homo sapiens, but early Homo sapiens को हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, Cro-Magnon मैन। तो Cro-Magnon मैन, Cro-Magnon क्या है हमारे अर्ली होमो सेपियंस, ओके। अब उनकी ब्रेन कैपेसिटी की बात करें तो वो थी अप्रॉक्स 1600 सीसी, ओके। तो ये थी Cro-Magnon मैन की ब्रेन कैपेसिटी। और उनके बाद Cro-Magnon के बाद जो मॉडर्न मैन अराइज हुए उनको बोलेंगे हम होमो सेपियंस। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है 900, जो आएगा हमारा होमो इरेक्टस के लिए करेक्ट आंसर होगा। देन 1075, तो ये ऑप्शन भी हमारा इनकरेक्ट है। देन 1045, तो ये निडंथल मैन के लिए करेक्ट होगा। फोर्थ ऑप्शन दिया गया है 1600 सीसी, तो ये होगा हमारा correct answer, brain capacity, cranial capacity of Cro-Magnon man. तो यहाँ करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।